फोकस करते हैं कुछ नतीजों पर और खबरों वाले शेयर्स पर। और कल बाजार बंद होने के बाद TCS ने अपने नतीजे घोषित किए, तो आज TCS और बाकी IT कंपनियां भी फोकस में रह सकती है। लेकिन सबसे पहले समझ लेते हैं कि TCS के नतीजे कैसे रहे और उस पर ब्रोकरेज रिपोर्ट्स कैसी आ रही हैं, ये बताने के लिए शरद हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शरद, बताइए TCS के नंबर्स कैसे रहे?
TCS के नतीजे जो overall strong set of numbers थे। अगर हम बात करें मार्जिन्स इनलाइन थे, लेकिन जो रेवेन्यू और पैट है ये जो है एनालिस्ट एस्टिमेट को बीट किया है। जो कांस्टेंट करेंसी ग्रोथ है वो 2.2% आई है। एक्सपेक्टेशन था कि ऑलमोस्ट वो 1.4% रहेगा। एट्रिशन जो है वो भी थोड़ा लोअर हुए सिक्वेंशियली 12% पे आया है। और जो आपके जो टोटल डील साइज़ है वो लगभग 8.3 बिलियन डॉलर्स के पर लोअर एंड रेंज में है। ओवरऑल जो है ब्रोकरेजेस ने अपग्रेड कर दिया है। जेफरीज ने इसको बाई पे होल्ड था पहले, Target Price भी थोड़ा बढ़ा दिया है, 4030 से बढ़ा के 4615 कर दिया है। लार्जली इनलाइन कह रहे हैं कि ओवरऑल एस्टिमेट्स आए हैं। वही गोल्डमैन सैक्स की बात करें तो ईपीएस एस्टिमेट्स यहाँ पे 1% से बढ़ा है और जो Target Price है 4470 का, पहले ये Target Price 4450 का था, रिमेन बाई है और 14% पोटेंशियल अपसाइड है। वही नोमुरा की बात करें तो उन्होंने भी जो है अगले दो साल का जो ईपीएस एस्टिमेट को बढ़ा दिया है, लगभग 1.2 1.5% तक जो है अच्छी ग्रोथ आई। तो ओवरऑल जो है ब्रोकरेजेस और नतीजे की अगर बात करें तो इनलाइन से लेकर स्लाइट बेटर नंबर्स ओवरऑल देखने मिले हैं, but of course positive movement आज स्टॉक में देखने मिल सकता है।
हम्म, ठीक है, तो ये है TCS और TCS पर ब्रोकरेज रिपोर्ट भी कुछ निकल कर आई है। जेफरीज की तरफ से होल्ड से बढ़ाकर खरीदारी की राय यहाँ पर दे दी गई है। तो ये नंबर और ब्रोकरेज रिपोर्ट भी फोकस में रहेंगी। शरद, इसके अलावा और कौन कौन से नतीजे हैं?
Anand Rathi वेल्थ भी फोकस में रहेगा, शानदार नतीजे आए हैं। एयूएम 60% बढ़ा साल दर साल। मैनेजमेंट की कमेंट्री भी एचएनआई ग्रोथ को लेके बहुत स्ट्रांग आई है। वही GTPL Hathway की बात करें तो सारे आंकड़े जो है अनुमान से खराब आए हैं और यहाँ पे देखें तो नेट प्रॉफिट 34% गिर चुका है। Q1 updates के बारे में बता देता हूँ। अर्निंग्स के अलावा Prestige Estates की बात करें तो लार्जली जो है आप कहेंगे स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स आए हैं। एवरेज रियलाइजेशन 16% बढ़ा है, कलेक्शन भी 6% भागा है, बट स्टॉक में जो है तेज़ी हमने ऑलरेडी देखी हुई है तो थोड़ी मुनाफा वसूली देखने मिल सकती है। वही NCL इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो प्रोडक्शन और सेल्स दोनों में डीप आया है और weak set of operational update आए हैं। तो ये आपके Q1 updates हैं।
ओके, मार्केट की हमारे साथ एचडीएफसी सिक्योरिटीज से अनुज गुप्ता मौजूद हैं। Anuj ji, thank you so much समय देने के लिए। बताइए आज कमोडिटी मार्केट में कहाँ ट्रेड करें?
देखिए गुड मॉर्निंग। कल हमने एक अच्छी खासी रिकवरी गोल्ड सिल्वर में आती हुई देखी और गोल्ड इंटरनेशनली डोमेस्टिकली ऑलमोस्ट पाँच हफ्ते के हाई पे आता हुआ दिखाई दिया है, तो मोमेंटम पॉजिटिव रहा है, तो यहाँ पे खरीदारी की सलाह रहेगी। अक्रॉस द कमोडिटी हमें लगता है कि खरीदारी का ट्रेड ले सकते हैं। तो पहले गोल्ड में खरीदारी का ट्रेड बनाए seven two nine seven five में, स्टॉप लॉस लगाए सेवेंटी टू सेवन हंड्रेड का, टारगेट सेवेंटी थ्री सिक्स हंड्रेड तक हो सकता है। वहीं क्रूड के अंदर भी लोअर लेवल पे खरीदारी का ट्रेड बना सकते हैं सिक्स एट नाइन जीरो में, स्टॉप लॉस सिक्स एट फाइव जीरो का, टारगेट सिक्स नाइन एट जीरो तक हो सकता है।
और अगर बेस मेटल की बात करें तो यहाँ भी हमने जिंक में अच्छी खासी रिकवरी आते हुए देखी है। तो जिंक में करीबन 273 में खरीदारी करें, 272 का स्टॉप लॉस लगाए, टारगेट 280, 281 तक हो सकता है। तो गोल्ड, क्रूड और जिंक में खरीदारी की सलाह रहेगी।
हम्म ठीक है, तो आज खरीदारी की सलाह है जिंक में भी, क्रूड में भी और गोल्ड में भी 73 600 के टारगेट्स के लिए आप तेजी करके चल सकते हैं। थैंक यू अनुज जी आपका ये जानकारी देने के लिए।